सारा शार शुर्ट में ने आई हैं के घर में को शुब का रही है बड़े भाई दीब शर्मा जी भी थे और बहुत हैं मैं खाना नहीं बना रही हूं कि ज्यादा रेड़ी नहीं हुए बस नो हेलो काईज वेलकम टो मैंनी व्लागर नमस्कार क्यामो नाचेशा भाई सफाइनल आज की मार्निंग बहुत अच्छी हुई है क्योंकि हजबंड जी ने मुझे सर्पाइज देने की कोशिश की है सो मैंने सर्प्राइज होने नहीं दिया तो आज सुबह के सारे काम बगरा करक नया वाला जिसके भी ऑपनिंग हुई है अभी मेरे हस्बंड ने पुराने वारे रजस्तानी में खिलाया है तो आज हम जाएंगे जो नया वाला खुला है उसमें तो मेरे हस्बंड जी गाड़ी निकाल रहे है और मैं चलती हूँ मैं होगे हुए रेड़ी तो ज्यादा र फिर हमें थोड़ा सा मार्केड भी जाना है थोड़ा सा काम है हमें तो चलिए हम निकलते हैं फटापट और बने रही है आप वीडियो के साथ तो हम पहुँच गये हैं और देखे यह है राजस्तानी जलपान ग्रहे एवं भोजनाले तो चलिए मैं चलती हूँ अंदर और ह अश्तानी जलपा शप्राइब ग्राजस को बारता हैं वहल deja मैं अपर गए मुख ऑनाना है कर स्वीड मैं ने इंके घर में को शिप घाने को है इसके इसके इसे अ कॉप अपर आई सो उपर वाले फ्लॉर पे है इसमें बैठने की जगा तो चलिए देखते हैं कि कहां बैठने की जगा और डैकोरेट इतना सुन्दर हो रखा है अभी भी बहुत अच्छा लग रहा है और गुबारे भी बहुत अच्छे लग रहे हैं देखिए चलिए अपना सीट देखते हैं सो यहाँ पे जो है दो किचन है एक किचन तो अंदर है और एक किचन जो है वो बहार के साइड है सो चलिए देखे हम बैड़ गए हैं उसके बाद मैंनों मंगवाया उसमें देखते हैं कि क्या क्या खाना है सो हमने मंगवाया है एक थाली जो उसमें बहुत सारी चीजे है उसमें नान है चावल है सबजी है मिठाई है रायता है सैलेड है सो बहुत अच्छा लगा हम दोनों हजबन बाइप ने एक साथ खाना खाया और बहुत ही स्वादिश्ट खाना है और काफी लोग है यहाँ पे क्योंकि जब आपनिंग हुई है नया नया तो सभी लोग आते हैं सो बहुत अच्छा लग रहा है साथ में सो हमने अलग से चावल और दाल मंगवाया और बहुत टेश्टी खाना था सो खाना खाके हम निकल चुके और हम जा रहे हैं लिफ्ट से जब लिफ्ट लगा है तो लिफ्ट का भी आनंद ले ही लेते हैं सो हजबन बाइप हम दोनों चल दिए अब नीचे वाले फ्लॉर पे जाना है तो ग्रेंट फ्लॉर पे जाना है तो उन्होंने बिटन दबाया फिर बस अब चलते हैं और बहुत अच्छा लगा आज गूमके तो चलती है हम चल रहे हैं नीचे और हजबन ने जिससे पूछते हैं कि कैसा लग मजाया मजाया तो खाने आए तो हम टाइम से घर प क्योंकि पहले बाले भी रेश्टरेंट में उनका बहुत अच्छा खाना तो इसमें भी खाना उनका बहुत अच्छा था लेकिन सर्विस में थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है जब आपने चीज मंगा लिया ओडर में आदा गंटा लगा दुवारा जब ओडर करा फिर ह भी कस्टमर बगर आ गए और भी कस्टमर बैट रहे हैं उनका सो जब हम घुसे होटल के अंदर तो एकदम से हमारे पूर नगर पाली का अद्देख श्री बड़े भाई दीव शर्मा जी भी थे और बहुत सारे लोग थे सो बहुत अच्छा लगा उनसे मिलके और कही न कही मुलागत होई जाती है भाईया से सो चलिए अब मैं अपना काम करती हूँ और थैंक्यू फॉर हजबंड जी को कि उन्होंने मेरे को दो तीन बार बाहर का खाना किलाया जो हम कभी कभी हम हजबंड वाइप चले जाते हैं बाहर जब हमारा मन करता है तो हम दोनों ही चले जा चाना चाते तो बच्चे जाते नहीं जाना चाते हैं तो हम दोन दोने चलए जाते चिली में अपना काम कर थी हूँ मुझे कर ना है वएक्स कर लूह उसके बाद हमारी मैडम जी काा वेक्स है आज यह हमारी बहुत पुरानी कस्टमर है यूटूब वीडियो बनाना मेरे हजबन नहीं बोला था कि तुभी ब्लॉग बना श्टार्ट कर मतलब तु पालर का काम करती है तु खाना बगर बनाती है हाँ खाने से मैं आपको बताती हूं कि आप मेरी वीडियो में देखते हों कि मैं तरह तरह का खाना बनाती हूं कि खाना बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरे घर में हसमें के कैýड वार कि मेरे बिटल रोटी खाता है तो थ Pablo बाहर ने के जाती हूं तो मेरी जिम्मेदारी होती है सब खाना बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है और खाने से ही अगर आपका परिवार कुछ नहीं है तो चलिए सब बाते तो बात की बात है मैं अपना काम कर लेती हूँ अब शाम की चाए बना लेते हैं और चाए बना रहे हैं काली जो गुड़ की चाए पीते हैं हम हस्बन वाइफ तो हम वही बना रहे हैं और गुड़ चाए पती डाल दिया बस थोड़ा मुझा दरग डालना है इसमें अब बना लेते हैं रात का खाना क्योंकि टाइम भी हो चुका है तो खाने में देख लीजिए क्या क्या बन रहा है सो आज खाने में बना है देखिए साग और बना है देखिए टंडल की सब्जी तरी वाली जो बहुत निकाल दी आलू की भुजिया और बनाए हैं मैंने धनिये की चटनी बहुखरी मिर्ची डाल के और बस बेटे के लिए थाली निकाल दी आलू की भुजिया और पराठा सो आप फटापट कर लेते हैं दूद गरम जो की हो चुका है मेरा और सो बेटी के लिए बना है खिचडी इल्कु सादा खिचडी है सिर्फ मूं की दाल की खिचडी बनाई है सिंपल जीरे का तड़का देखिए क्योंकि उसके तवेट थोड़ी सी डीली सी है तो कुछ भी नहीं खा रही है कहा रही है कि मम्मी खिचडी बना दो सादा सिर्फ जीरे से तड़का देखिए तो खिचडी बन चुकी है सबने खाना खा लिया अब मेरी बेटी की वारी अब उसको दे देखिए खा रहे हैं अब खाना और वीडियो के ही समाप करती हूं मिलती ही अगले नए वीडियो पे